तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग 12th class के उर्दू का चैप्टर नंबर 8 पढ़ने वाले हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। Promise नाम का ये चैप्टर है और ध्यान में रखिएगा ये चैप्टर क्या है, एक अफसाना यानी कि कहानी है, बहुत ही इंटरेस्टिंग। इस कहानी से आप लोगों को, Promise का मतलब आप लोग जानते ही हैं, वादा करना। आप भी अपने ज़िंदगी में कभी ना कभी किसी ना किसी से एक ना एक बार ज़रूर वादा किए होंगे, है ना। तो वादा टूटने के बाद क्या होता है, ऐसे तो बहुत सारे लोग मतलब बोलते हैं कि वचन एक बार दे दो, वादा कर दो तो उसको निभाना पड़ता है। तो ये जो कहानी है कुछ इसी तरह का है कि किस, कौन किससे वादा करता है और जिससे वादा करता है वो बंदा जो है वादा निभाता है कि नहीं निभाता है, और अगर वादा टूट जाता है तो फिर क्या होता है, और जिस औरत से Promise किया गया रहता है उस औरत के साथ क्या होता है, ये पूरी कहानी आप लोग जानेंगे। एकदम स्टार्टिंग से मैं आप लोगों को बताऊंगी, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को ये बात बता दूँ कि इस Promise नाम की कहानी के ज़रिए लोगों को ये बताने की कोशिश की गई है ना कि इंसान को पढ़ाई लिखाई के साथ साथ शिक्षा ग्रहण करना बेहद ज़रूरी है। पढ़ाई, पढ़ने लिखने के साथ साथ शिक्षित होना ज़रूरी है। आप बड़ी बड़ी डिग्रियां लेकर बैठे हैं, ढेर सारी पढ़ाई की है, बहुत ज़्यादा मतलब बड़ी बड़ी डिग्रियां लेकर बैठे हैं, लेकिन आपके अंदर शिक्षा नहीं है, शिक्षा की कमी है, शिक्षित नहीं है ना, तो बस वो पढ़ाई लिखाई जो आप डिग्री हासिल करके बैठे हैं उसका कोई फ़ायदा नहीं है। देखिए, ज्ञान और शिक्षा में अंतर होता है। जो आप पढ़ते हैं, बचपन से सीखते हैं, वो हो गया ज्ञान, मतलब जो भी आप अर्जित करते हैं, जो लेते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर मैं आ, ये बात, नई बात सीखी कि बड़े लोगों से ज़ुबान नहीं लड़ानी चाहिए, ऊंची आवाज़ में बात नहीं करनी चाहिए, बड़े लोगों का रिस्पेक्ट करना चाहिए। तो ये हो गया ज्ञान अर्जित कर लेना, यानी कि सीख लेना, ये हो गया ज्ञान, नॉलेज, मैं ज्ञान ले ली। लेकिन इस ज्ञान को मैं अपने ऊपर अप्लाई की ना, तो ये हो गया शिक्षा। मतलब जो भी आप ज्ञान ग्रहण किए उसको अपने आप के ऊपर अप्लाई करो, ये होता है शिक्षा, ठीक है ना। तो इंसान को शिक्षित होना ज़रूरी है, उसको पता रहना चाहिए कि कब किस तरह बात करना है, बड़े लोगों से किस तरह बात करना है, सिचुएशन को किस तरह हैंडल करना है, उसकी विचार शैली किस तरह है, बात करने की शैली किस तरह है। तो इंसान का शिक्षित होना ज़रूरी होता है। अगर आप शिक्षित हैं, पढ़े नहीं, पढ़े लिखे नहीं भी है ना, तो काम बन जाएगा। लेकिन अगर आप पढ़े लिखे और शिक्षित नहीं हैं, शिक्षा की कमी है, तो फिर काम नहीं बनने वाला है। तो इसी तरह का कहानी है। चलिए स्टार्टिंग से मैं आप लोगों को बताती हूँ। और वैसे याद रखिएगा, Promise नाम के इस अफसाना के जो अफसाना निगार यानी कि इस कहानी के जो लिखने वाले हैं, लिखने वाली है, ये औरत यानी कि खातून है, वो है जिलानी बानो। इस चैप्टर के मुसन्निफ लिख-, लेखक कौन है? जिलानी बानो, जो कि खातून है। याद रखना है, ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछ देता है। तो अफसाना निगार यानी कि इस कहानी के कहानीकार तो हो गई जिलानी बानो। कहानीकार जो है यानी कि जिलानी बानो, इनके बारे में हम लोग बाद में समझेंगे। जितना भी इंफॉर्मेशन आप लोग के बुक में दिया गया है उसको बाद में मैं आप लोग को समझा दूंगी। सबसे पहले हम लोग चैप्टर को समझ लेते हैं, इस पूरी कहानी को समझ लेते हैं। तो देखिए, कहानी कुछ इस तरह से है ना कि ये Promise नाम का कहानी है, इसका मरकज़ी किरदार, मेन कैरेक्टर जिस पर ये कहानी लिखी गई है वो है अम्मो नाम की औरत रहती है। कौन है? अम्मो नाम की औरत। Promise नाम के इस कहानी का, इस अफसाना का मरकज़ी किरदार कौन है? अम्मो, जिस पर ये कहानी लिखी गई रहती है। अम्मो के जो शौहर रहते हैं वो वकील रहते हैं और ढेर सारे पैसे मतलब उनके पास रहते हैं, ज़मीन जायदाद इन दोनों जन के पास रहता है और इन दोनों जन के चार बेटे रहते हैं, अम्मो और इनके शौहर। ये अपने घर में खुशी खुशी रहते हैं और उनके चार बेटे होते हैं। एक का नाम रहता है रशीद, दूसरे का नाम रहता है जमशीद और तीसरे का नाम रहता है खुर्शीद और चौथे का नाम रहता है हमीद। ये चार बेटे हैं अम्मो के, रशीद, जमशेद, खुर्शीद, हमीद, ये चारों बेटे। अम्मो और उनके शौहर अपनी पूरी ज़मीन जायदाद बेचकर अपने चारों बेटों को पढ़ाते लिखाते हैं और अपने इनके जो चारों बेटे रहते हैं इनफैक्ट पढ़ते भी हैं, पढ़ाई लिखाई स्टार्टिंग से ही चलती है। और रशीद जो है ना, बड़ा होकर पढ़ लिख कर वो अमेरिका में इंजीनियर बन जाता है। जमशेद भी जो है वो भी बड़ा होकर पढ़ लिख कर न्यूयॉर्क में इंजीनियर बन जाता है। ये अमेरिका में इंजीनियर, ये न्यूयॉर्क में इंजीनियर। और खुर्शीद जो है ये शिकागो में डॉक्टर बन जाते हैं। तो इन तीनों जन की लाइफ तो सेट हो जाती है। इनके जो वालिद और वालिदा हैं, वालिद और वालिदा यानी कि माता पिता, अम्मो और अम्मो के शौहर, ये दोनों जन अपना सारा ज़मीन जायदाद सब कुछ बेचकर अपने चारों बेटों को पढ़ाते हैं। तीन बेटे तो कामयाब हो जाते हैं और अमेरिका, न्यूयॉर्क, शिकागो में जाकर अपना अपना नौकरी करते हैं। चौथे बेटे की बात करें हमीद की, ये शुरुआत से ही, बचपन से ही बहुत बिगड़ा हुआ लड़का रहता है। मतलब ये कि अपने माँ बाप का सबसे छोटा बेटा रहता है। अम्मू और उनके शौहर का सबसे छोटा बेटा कौन? हमीद। और सबसे छोटा होने की वजह से इसको सबसे ज़्यादा प्यार, लाड दुलार वगैरह मिलता है और ज़्यादा लाड दुलार बच्चों को दिया जाता है ना तो बच्चे बिगड़ जाते हैं। बिल्कुल उसी तरह ये हुआ था हमीद। ज़्यादा प्यार, लाड दुलार वगैरह मिलने की वजह से बचपन में से ही ये बिगड़ता चला आता है और बड़ा भी होता है तो उसी तरह। मतलब होता ये है कि अम्मू और उनके शौहर हमीद को स्कूल में पढ़ने के लिए भेजते थे बचपन में, तो बचपन में स्कूल में पढ़ने के बजाय स्कूल से बाहर भाग जाता था और कहीं जाकर सियासी यानी कि पॉलिटिक्स में, पॉलिटिक्स पार्टी में भाषण, स्पीच दिया करता था। पढ़ाई करता ही नहीं था, पढ़ने में, पढ़ाई लिखाई में तो इसका मन ही नहीं लगता था। ये सबसे ज़्यादा पॉलिटिक्स में रहता था, राजनीति में, ठीक है। और बचपन से ही बिगड़ा हुआ, अपने माँ बाप का बात नहीं मानता था। तो इसी तरह इसकी जो लाइफ है वो बीती। मतलब धीरे धीरे ये बड़ा हुआ, बड़ा होकर पॉलिटिक्स में यानी कि राजनीति में ही रहता था, स्पीच वगैरह देता था, भाषण, ठीक है। और एक दिन हुआ ये कि राजनीति में रहने की वजह से ही अपोजिट पार्टी के किसी एक मेंबर का ये मर्डर कर देता है। सोचिए कितना ये बिगड़ा हुआ होगा, कितना ख़तरनाक इसका माइंड चलता है। किसी अपोजिट पार्टी के सदस्य का ये एक मर्डर कर देता है, जिसकी वजह से हमीद जो है ना जेल चला जाता है। और जब ये जेल जाता है ना तब तो इसका नसीब ही खुल जाता है, भाग ही खुल जाता है, समझिए कि क्यों? क्योंकि जब ये जेल जाता है तो तरह तरह के अलग अलग पार्टी के लोग आते हैं हमीद के पास ऑफ़र लेकर कि तुम तुम हमारी पार्टी ज्वाइन कर लो, मैं तुम्हें जेल से बाहर निकलवा दूंगा। तो उसी में से किसी एक पार्टी को ज्वाइन कर लेता है हमीद।
और उसके बाद से वो जो पार्टी वाला है हमीद को जेल से बाहर निकाल देता है। हमीद जेल से बाहर निकल जाता है और भारत में वही राजनीति में रहने की वजह से मिनिस्टर बन जाता है दिल्ली में, ठीक है। दिल्ली में ये मिनिस्टर बन जाता है और बाकी सभी बेटों के बारे में तो आप लोगों को बता ही दी। तो रशीद अमेरिका में इंजीनियर, जमशेद न्यूयॉर्क में इंजीनियर, खुर्शीद शिकागो में डॉक्टर और हमीद भारत में मिनिस्टर यानी कि दिल्ली में मिनिस्टर बन जाता है। अम्मो के शौहर तो मतलब उनकी उनका इंतकाल हो जाता है। बेचारी अम्मो अपने घर में अकेली रहती है। क्यों? क्योंकि रशीद की शादी हो जाती है, ये अपने बाल बीवी बच्चों को अमेरिका में ही लेकर चला जाता है, क्योंकि इनकी जो बीवी है ना ये भारत के गर्मी को बर्दाश्त नहीं कर सकती है, ठीक है। तो रशीद अपने बाल बीवी बच्चों को अमेरिका लेकर चला जाता है। जमशीद भी, ये भी अपने बाल बीवी बीवी बच्चों को न्यूयॉर्क में लेकर चला जाता है। खुर्शीद भी शिकागो में अपने सभी परिवार को लेकर चला जाता है। हमीद भी अपने बाल बीवी बच्चों के साथ दिल्ली में रहता है, भारत में ही रहता है। लेकिन अम्मो अपने घर में अकेली पड़ जाती है, घर में कोई बात करने वाला, अब अकेले भूत की तरह आदमी रहेगा घर में चुपचाप, किसी से बात नहीं, किसी से हंसी मजाक नहीं, तो फिर क्या होगा? उसके अंदर तरह तरह की बीमारी होगी, तरह तरह का टेंशन लेगा आदमी। उसी तरह अम्मो के साथ हुआ था, घर में अकेली थी भूत की तरह, कोई किसी से बात नहीं करता, मतलब किसी से ये बात भी नहीं करती थी, घर में अकेली। तो इनके जो चारों बेटे थे, अम्मो के घर में एक नौकरानी को रख दिए थे जिसका नाम था ख्वाजा भी। तो ख्वाजा भी, भी आती थी ना, तो ये सिर्फ घर में झाड़ू वगैरह पोछा, जितना भी घर का काम होता है ये करती थी और खाना वगैरह बनाकर अम्मो को दे देती थी। ये भी उतना अम्मो से बात नहीं करती थी। अम्मो बेचारी घर में अकेली रहती थी और अम्मो को कैंसर की बीमारी थी, याद रखिएगा, कैंसर की बीमारी, और ये घर में अकेली रहती थी। तो तीनों बेटे तो दूसरे देश में थे, ठीक है, यानी कि ये लोग विदेश में थे। हमीद जो है ना ये भारत में था। तो हमीद जो है ना अम्मो को बुला लिया दिल्ली में, बोला कि आप आ जाओ यहीं पर रहना। अम्मो गई हमीद के यहाँ, हमीद के घर रही, लेकिन वहाँ पर भी अम्मो का मन नहीं लगता था, ठीक है। ये जो हमीद है अम्मो से उतना बात भी नहीं करता था, अपनी माँ से भी उतना ज़्यादा बात नहीं करता था, ये उसी तरह राजनीति में ही रहता था और इसकी बहू भी उसी तरह थी। अम्मो वही दिन भर क्या करती, अचार पापड़ वगैरह बनाती थी। ये देखकर हमीद भी परेशान हो गया, अपनी माँ से उकता गया और अपनी माँ को फिर वापस अम्मो के घर भेज दिया, मतलब वापस अम्मो अपने घर आ गई। वही अंधेरी कोठरी में वो बैठी रहती थी और इनको कैंसर का बीमारी था। और इस तरह देखते देखते दो साल हो गए और दो साल में अम्मो की जो कैंसर की बीमारी है ना पूरे बदन में फैल गई, पूरे शरीर में फैल गई। अब अम्मो का समझिए कि आखिरी वक्त चल रहा था, अब इनकी भी मृत्यु होने वाली थी। तभी जो है ना ख्वाजा भी, जो कि नौकरानी थी अम्मो की, ये चारों बेटों यानी कि रशीद, जमशीद, खुर्शीद और हमीद, इन चारों बेटों के पास एक एक करके कॉल करती है और चारों बेटों से बताती है कॉल पर कि देखो अम्मो की तबीयत बहुत तेज़ ख़राब हो गई है, डॉक्टर ने भी जवाब दे दिया है कि अम्मो की मौत 24 घंटे में हो जाएगी, यानी कि अम्मो 24 घंटे में मर जाएंगी, इसीलिए तुम लोग यहाँ पर आ जाओ। चारों बेटों से बता देती है। और यहाँ पर एक बात मैं आप लोगों को बता दूँ कि अम्मो अपने चारों बेटों से जब इनकी शादी नहीं हुई रहती है ना, तभी अपने चारों बेटों से ये Promise ली रहती है कि जब मेरी मौत हो जाएगी तो तुम लोग मेरे चार बेटे हो, चारों बेटों मिलकर मेरे जितने चारों बेटे हो मेरे, तो तुम चारों मिलकर मुझे कंधा दोगे और मुझे ले जाकर दफनाओगे। ये अपने चारों बेटों से Promise ली रहती है। बचपन बचपन में नहीं, मतलब इनकी शादी नहीं हुई रहती तभी तभी ये Promise ली रहती है। और चारों बेटे जो है ना अपने माँ अम्मो से ये Promise किए रहते हैं कि ठीक है माँ, जब आपकी मौत हो जाएगी तो हम चारों भाई मिलकर आपको कंधा देंगे और आपका आपका दफन करेंगे, मतलब जो भी अंतिम संस्कार वगैरह होता है वो करेंगे, ठीक है। तो अब तो अम्मो मरने वाली रहती है, चारों बेटे जो है ना इनको वो बात याद आ जाता है कि हाँ हम लोग अम्मो से Promise किए रहते हैं, वादा किए थे कि हम लोग अम्मो को मतलब अम्मो की जब मौत हो जाएगी तो चार कंधा देंगे, ठीक है, चारों मिलकर। तो रशीद, जमशीद, खुर्शीद ये तीनों जन अम्मो के पास आ जाते हैं, मतलब विदेश में रहते हैं तो आ जाते हैं यहाँ पर अम्मो के पास। इनकी बीवी भी आ जाती है, बच्चे भी आ जाते हैं, यानी कि अम्मो के बेटे, बहू और पोता पोती सब आ जाते हैं। और उसके बाद से हमीद जो रहता है ना, चौथा बेटा, सबसे छोटा बेटा, ये तो भारत में ही रहता है। ये बोलता है कि जब भी भी अम्मो की मौत होगी ना तो मुझे कॉल करके बता देना, मैं पहुंच जाऊंगा। सोचिए कैसा ये है, चारों बेटे वही रहते हैं। रशीद, जमशीद, खुर्शीद विदेश से अम्मो को देखने के लिए नहीं आए रहते हैं, बल्कि वो इसलिए आए रहते हैं कि अम्मो से हम लोग वादा किए हैं, Promise किए हैं कि उनको चार कंधा देंगे, इसीलिए हम जा रहे हैं अम्मो के पास। और अम्मो को अम्मो की जब मौत हो जाएगी तो जल्दी जल्दी उनको कंधा देकर फिर से हम लोग अपने काम पर अपने अपने घर चले आएंगे, फिर हम लोग विदेश में चले आएंगे। ये तीनों बेटे इसलिए आए रहते हैं। और चौथा बेटा भी, मतलब इनके चारों बेटे जो थे ना, यही सोच रहे थे कि अम्मो को बस किसी तरह मर मतलब मर जाना है तो मर जाए तो फटाफट हम लोग कंधा दे देंगे और फिर हम लोग अपने अपने काम में लग जाएंगे। सोचिए किस तरह के ये चारों बेटे हैं, जबकि अम्मो के इन चारों बेटों को इसलिए आना चाहिए कि अम्मो का तबीयत ख़राब है, मेरी माँ का तबीयत ख़राब है, चलो देखते हैं, उनको दिलासा देते हैं और किसी तरह हम उन्हें बचाने की कोशिश करते हैं, जितना पैसा लगेगा लगाएंगे लेकिन अम्मो को बचाएंगे, हम लोग अम्मो के पास ही रहेंगे, चलो चलते हैं। ये नहीं सोच रहे थे, बल्कि ये ये सोच कर आए थे कि चलो किसी तरह मर जाएगी मेरी माँ, किसी तरह दफन करके हम लोग चले आएंगे। ये बताइए कितना ख़तरनाक सोच रहे हैं। मतलब अम्मो के ये अपने बेटे हैं और अपने बेटे होकर भी कैसे गैरों की तरह बर्ताव कर रहे हैं। अब देखिए क्या होता है, अम्मो के तीनों बेटे तो आ जाते हैं क्योंकि ये लोग विदेश में रहते हैं, लेकिन चौथा बेटा जो रहता है हमीद, ये बोलता है कि जब भी अम्मो की मौत होगी तो मुझे फ़ोन करके बोल देना, ख्वाजा भी से बोलता है तो मुझे फ़ोन करके बोल देना, मैं आ जाऊँगा और दफन करके चला जाऊँगा। ठीक, अम्मो बिस्तर पर पड़ी रहती है और जैसे ही आंख खोलती है तो देखती है कि इसके तीनों बेटे सामने खड़े हैं, बहू भी है, पोते और पोतियाँ भी हैं। ठीक है, बहुत ज़्यादा खुश होती है, एक साथ अपने बेटे, बहू, पोते, पोतियों को देखकर बहुत ज़्यादा खुश होती है, बेतहाशा खुश। और शायद यही खुशी रहती है जो अम्मो को धीरे धीरे ठीक करने लगती है। अब अम्मो मरने के बजाय उसकी तबीयत जो है ना वो ठीक होना स्टार्ट हो जाता है।
सोचिए क्यों? क्योंकि वो अपने बेटे, बहू, पोते, पोतियों को देखी रहती है, बेतहाशा खुश रहती है और यही खुशी है जो कि अम्मो जो है धीरे धीरे ठीक होना स्टार्ट हो जाती है। और जिस वक्त इसकी मौत होने वाली रहती है ना अम्मो की, उस वक्त अम्मो की मौत नहीं होती है बल्कि ये ठीक होने लगती है। तो इसके तीनों बेटे देखते हैं कि अरे इस वक्त तो अम्मी की मौत हो जानी चाहिए, लेकिन ये मरी क्यों नहीं, हमें तुरंत इनको दफनाना है और फिर हमें अपने अपने काम पर जाना है, हम लोग टिकट करवा चुके हैं, ठीक है। देखते हैं तीनों बेटे, ये तो माँ तो मर ही नहीं रही है, अब क्या किया जाए। तो जाते हैं तीनों बेटे, कुछ राय मशवरे करते हैं और ख्वाजा बी को यानी कि नौकरानी को बुलाते हैं, डॉलर वगैरह कुछ पैसे निकाल कर देते हैं और बोलते हैं कि देखो अम्मी का ख्याल रखना, इनकी तबीयत वगैरह बताते रहना, हम लोग फिर से जा रहे हैं, क्योंकि अम्मी को अम्मी की तो मौत ही नहीं हुई, हम लोग आए थे कि हम अपना वादा अपना Promise पूरा कर ले, अम्मी को अम्मी को दफना कर और चले जाए, लेकिन अम्मी की तो मौत ही नहीं हुई, इसीलिए ये लोग कुछ पैसे कुछ डॉलर दिए और बोले कि अम्मी की तबीयत हमको कॉल पर बताती रहना, ठीक है। और देकर तीनों बेटे जो है ना अपने उसी वक्त बीवी बच्चों को लेकर चले गए वापस अपने अपने देश में, अपने अपने घर। और शायद यही बात अम्मो जो है ना सुन लेती है, अपने तीनों बेटों को नौकरानी को पैसा देते हुए, डॉलर वगैरह देते हुए देख लेती है और ये सारा जो बात बोलते हैं ये सब कुछ शायद अम्मो सुन लेती है और बहुत ज़्यादा ये चिंतित हो जाती है कि देखो ये मेरे अपने बेटे हैं, अपने बेटे, और अपने बेटे होकर भी गैरों जैसा बर्ताव कर रहे हैं। इस तरह तो गैर भी मतलब जो पराये लोग होते हैं वो भी इस तरह का बर्ताव नहीं करेंगे जो मेरे अपने बेटे कर रहे हैं। मतलब ये मेरे अपने बेटे हैं लेकिन अपने बेटे का प्यार मुझे नहीं मिला, मोहब्बत नहीं मिली। और ये बहुत ज़्यादा मतलब इसको सदमा, अम्मो को सदमा लग जाता है और उसी वक्त वो उस जगह पर गिर पड़ती है। नौकरानी ख्वाजा भी जाकर देखती है तो अम्मो जो है ना घर में गिरी पड़ी रहती है और उनकी मौत हो गई रहती है। बेटे तो चले गए थे, तीनों बेटे जो आए रहते थे विदेश से, आए थे विदेश से, तो वो तो चले गए रहते हैं। तो ख्वाजा भी जो है ना वो कॉल कर कर बोलती है कि देखो यहाँ पर लाश पड़ी हुई है, लॉरी भेज दो और इनको दफना दो, ठीक है। और जो जहाँ जो पोस्टमार्टम वाला होता है मतलब दफनाने वाला काम, वो कॉल कर कर बुलाती है, लॉरी आता है और लेकर अम्मू की लाश को चला जाता है और दफना दिया जाता है। और इस तरह Promise जो है ना वो अधूरा का अधूरा ही रह जाता है। मतलब बेटे आते हैं अपना Promise पूरा करने के लिए, लेकिन जब अम्मू की मौत नहीं होती है तीनों बेटे अम्मू को छोड़कर चले जाते हैं बीमारी की हालत में। और शायद यही बात अम्मू सुन लेती है, अम्मू का सदमा लगने की वजह से अम्मू की मौत हो जाती है। और इस तरह अम्मू की जो दफनाने का काम है, कंधा देने का काम कोई और करता है और इस तरह Promise टूट जाता है। तो इस कहानी से हमें सीख क्या मिलती है? कहानी तो यहीं पर ख़त्म हो जाती है, लेकिन हमें इस कहानी से सीख यही मिलती है कि इंसान को पढ़ाई लिखाई के साथ शिक्षा का लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बताइए, ये इंजीनियर है, ये भी इंजीनियर है, डॉक्टर है, ये भाई मिनिस्टर है, ये तो साफ़ ही पढ़ा लिखा नहीं है। तो ये जितने भी बड़े बड़े डिग्रियाँ लेकर आखिर क्या किए हैं?
बड़ी बड़ी डिग्रियाँ लेकर सिर्फ नौकरी कर रहे हैं और क्या, मतलब अपने इतना तो इंसान के अंदर शिक्षा रहनी चाहिए, इतना तो इंसान शिक्षित रहना चाहिए कि वो कम से कम अपनी माँ की हाल तबीयत वगैरह पूछ ले, अपनी माँ को किसी तरह बचा ले। लेकिन इनके अंदर शिक्षा की कमी थी और यही बात इस कहानी के ज़रिए बताने की कोशिश की गई है कि इंसान भले ही पढ़े लिखे ना, लेकिन शिक्षित ज़रूर रहे। शिक्षित रहेगा तो काम बन जाएगा, लेकिन अगर सिर्फ पढ़ा लिखा है शिक्षित नहीं है तो काम नहीं चलने वाला है। दोनों का होना ज़रूरी है, पढ़े उसके साथ साथ शिक्षा भी ग्रहण करे, शिक्षित भी रहे। ठीक है, तो यहाँ पर ये कहानी का एंड हो गया। अब चलिए इस कहानी यानी कि इस अफसाना के जो अफसाना निगार है जिलानी बानो, इनके बारे में जितना भी इंफॉर्मेशन आप लोग के बुक में दिया गया है उन सभी डिटेल्स को समझ लेते हैं। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। हाँ, तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं ये रहा जिलानी बानो का इमेज, तस्वीर है, ये एकदम साफ साफ और क्लियर दिखाई दे रहा है। यही है जिलानी बानो जिन्होंने इतना खूबसूरत Promise नाम का अफसाना लिखा है। चलिए इनके बारे में सारा डिटेल समझ लेते हैं। जिलानी बानो जिनकी पैदाइश 14 जुलाई 1936 ईस्वी को हुई है बदायूं के उत्तर प्रदेश में, यानी कि उत्तर प्रदेश के बदायूं में, उत्तर प्रदेश में बदायूं नाम का जगह है, वहाँ पर जिलानी बानो की पैदाइश हुई है। इनके वालिद का नाम है अल्लामा हैरत बदायूनी, याद रखना है, ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पक्का है कि पूछना ही पूछना है, ठीक है। तो जिलानी बानो के वालिद यानी कि पिताजी का नाम है अल्लामा हैरत बदायूनी ने मुलाजमत के सिलसिले में हैदराबाद की मुस्तकिल सुकूनत इख्तियार की, तो यह हैदराबादी हो गई। यानी कि अल्लामा हैरत बदायूनी जो है ना, जिलानी बानो के पिताजी, वो नौकरी के सिलसिले में हैदराबाद आए और हैदराबाद में ही हमेशा रहने के लिए आ गए, मतलब हैदराबादी ही बन गए। इनके वालिद उर्दू और फ़ारसी के शायर के साथ साथ आलिम दीन भी थे, इल्म दूसरों तक पहुंचाया करते थे। उन्होंने अपने सात बच्चों की परवरिश में खसूसी दिलचस्पी ली, यानी कि अल्लामा हैरत बदायूनी जिलानी बानो के वालिद के सात बच्चे थे, याद रखना है, और सात बच्चों की परवरिश बहुत ही अच्छे तरीके से किए। जिलानी बानो की तालीम एम ए तक है। कहाँ तक है ये ऑब्जेक्टिव में इस बार पूछा था। जिलाना जिलानी बानो की तालीम कहाँ तक है, ऑप्शन में दिया था एम ए तक। उन्होंने बीस उन्होंने बेशतर इम्तहान प्राइवेट ही से पास किए हैं, यानी कि ज़्यादातर ये प्राइवेट स्कूल या फिर प्राइवेट कॉलेजेस से ही मतलब ज़्यादातर एग्ज़ाम पास की हैं। इब्तदा में इन्होंने सबा बदायूनी के नाम से शायरी की, शुरुआत में सबा बदायूनी के नाम से इन्होंने शेर व शायरी किया। ये भी एग्ज़ाम में क्वेश्चन आप लोगों के पूछ दिया था, तो ये भी याद रखना ज़रूरी है। इनको मौसीकी वगैरह का, सिंगिंग वगैरह का बहुत ज़्यादा शौक़ था और पेंटिंग वगैरह का, लेकिन वो उस चीज़ में उतना ज़्यादा मशहूर नहीं हो पाई। सबसे ज़्यादा वो अफसाना निगारी और नावल निगारी में मशहूर हुई, मतलब अफसाना निगार और नावल निगार के तौर पर बहुत ही ज़्यादा मशहूर व मकबूल हुई। उन्नीस सौ उनसठ में उनकी शादी मशहूर अदीब डॉक्टर अनवर से हो गई। डॉक्टर अनवर। याद रखिएगा, ये इस बार क्वेश्चन पूछा था ऑब्जेक्टिव में कि जिलानी बानो की शादी किससे हुई, ऑप्शन में दिया था डॉक्टर अनवर, मशहूर अदीब थे डॉक्टर अनवर। ठीक है, आगे देखिए, रोशनी के मीनार, नरवान, पराया घर, रात के मुसाफिर, रोज़ का किस्सा, ये कौन हंसा, तरियाक, और उसके बाद से नई औरत, सच के सिवा, बात फूलों की, ये सब क्या है, इनका अफसानवी मजमुआ है, यानी कि कहानी का किताब का नाम है। ईवान गज़ल और बारिश संग, ये दोनों जो है ना, ये नाविलों के नाम है। जिलानी बानो के अफसाना का किताब का नाम ये सब है, और उसके बाद से ये जो दोनों है, ईवान गज़ल और बारिश संग, ये दोनों नाविल हैं। नगमे का सफ़र और जुगनू और सितारे उनके नाविल थे, याद रखना है। नगमे का सफ़र, जुगनू और सितारे, ये दोनों जो है ना नाविल थे, और ईवान गज़ल और बारिश संग ये दोनों नाविल है। ठीक है, उन्होंने कृष्णचंद्र पर मोनोग्राफ भी लिखा है। जो जिलानी बानो है जो है ना, ये कृष्णचंद्र पर मोनोग्राफ भी लिखी थी। बच्चों के अदब और तराजिम से भी इनकी दिलचस्पी रही। ठीक है, और दुनिया की मुख्तलिफ़ ज़ुबानों में इनकी तख्लीक़ात के तर्जुमे हैं। उन्होंने मोदी गालिब अवार्ड, कुल हिंदी कौमी हाली अवार्ड, नकूश अवार्ड, सोवियत लैंड नेहरू अवार्ड वगैरह से भी सरफराज किया गया। जिलानी बानो को ये सभी अवार्ड मिले थे, याद रखना है। और आज भी अपने तख्लीकी कामों में पूरी तरह ये सरगम है।
तो फाइनली यहाँ पर हो जाता है आप लोगों का 12th क्लास के उर्दू का चैप्टर नंबर 8 Promise नाम का जो चैप्टर है ये पूर्ण रूप से कंप्लीट। मुसन्निफ़ के बारे में भी समझ गए, पूरा कहानी मैं आप लोगों को बता दी, तो पूर्ण रूप से ये चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं, हो सकेगा तो मैं अगले वीडियो में उन कंफ्यूजन का क्लियर कर दूंगी। और उसके बाद से जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई आज की इस वीडियो में, पूरा चैप्टर अगर समझ में आए तो कमेंट में लिख कर बताएं, ये भी बात लिखे कि हाँ चीज़ें समझ में आई गई है, पूरा चैप्टर समझ में आया है। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया ना तो फटाफट लाइक करें। और क्या आप इस वीडियो को अपने पास ही रखेंगे, दूसरों तक भी शेयर कीजिए, अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों, आप लोगों के जितने भी रिश्तेदार हैं चारों तरफ शेयर कर दीजिए, ताकि सभी लोग इस कहानी को सुन सके और इस वीडियो का लाभ उठा सके। ठीक है, वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दें। और अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, इसी के साथ मैं आप लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।